Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए नई बुक लेकर आई हूँ। बुक है अंतरा। इस अंतरा बुक में हम गद्य और काव्य दोनों ही देखेंगे। गद्य खंड में हमारे पास नौ Chapter दिए गए हैं, तो सबसे पहले हम वो देखेंगे। तो गद्य खंड का जो पहला पार्ट है वो है idgah. ये idgah जो है वो प्रेमचंद जी ने हमारे सामने, प्रेमचंद जी द्वारा लिखित कहानी है जो हमारे सामने रखी गई है। बहुत ही अच्छी सादी सिंपल सी भावनाओं के साथ भरी स्टोरी है। किस तरीके से एक छोटा बच्चा अपनी दादी के लिए एक बहुत ही प्यारा सा गिफ्ट लेकर आता है idgah के मेले से। ईद के दिन घटी हुई ये घटना जो है, किस तरीके से दादी अमीना के लिए वो बहुत ही बड़ी जो है एक खुशी में बदल जाती है। तो प्रेमचंद जी ने इस का जो हमारे सामने कहानी प्रस्तुत करी है, ये कहानी बहुत ही ज़्यादा भावुक कर देने वाली भी है और छोटा सा बच्चा कितना गंभीर तरीके से सोच सकता है ये भी दिखाया गया। चलिए इस कहानी को पढ़ते हैं हम। इस कहानी का नाम रखा गया है idgah. idgah इसलिए रखा गया क्योंकि ईद, idgah के आसपास ही ये सारी घटना घट, घटित हो रही है, यानी ईद वाले दिन हो रही है, idgah का मेला है, नमाज पढ़ी जा रही है, तो सभी कुछ है, तो इसलिए इस पाठ का नाम idgah रखा गया है। तो सबसे पहले हम पाठ का परिचय छो-, छोटा सा देखते हैं क्या है। प्रेमचंद द्वारा लिखित कहानी idgah भावनात्मक और बाल मनोविज्ञान पर आधारित कहानी है। भावनात्मक मतलब भावों से ओतप्रोत है और बाल मनोवैज्ञानिकी मतलब बाल, बालक का मन भी कितनी गंभीरता से, बालक के दिमाग में भी क्या-क्या चीजें आ सकती हैं, ये इस बारे से नहीं पढ़े। कहानी का प्रमुख पात्र हामिद है जो अपनी दादी अमीना के साथ रहता है। हामिद के चरित्र के माध्यम से अभावग्रस्त जीवन के कारण बच्चे का समय से पहले समझदार होना और इच्छाओं का दमन करना दर्शाया गया है। तो क्या है, अभावग्रस्त जीवन है, मतलब इतना सब कुछ संपन्नता नहीं है, पैसे बहुत कम है, खाना पीना बहुत ही मुश्किल से होता है। तो उसमें क्या हुआ, छोटा सा बच्चा कब समझदार बन गया, ये चीजें दर्शाई गई हैं। किस प्रकार बच्चा यानी हामिद परिस्थितियों से समझौता करना सीख जाता है, यह बताया गया है। तो इस पाठ में यह भी बताया गया है कि एक छोटा सा बच्चा किस तरीके से परिस्थितियों से भी समझौता करता है। उसके आसपास जो परिस्थितियां, सबके पास पैसे अच्छे हैं, माँ बाप हैं, तो वो अच्छे से पैसे खर्च कर रहे हैं जो उनका मन है, खिलौने मिठाई वगैरह में, लेकिन ये बच्चा जो उसके पास पैसे हैं वो ज़रूरत पे ही खर्च करता है। पाठ शुरू होता है हमारा।
ईद के अवसर पर गांव में idgah जाने की तैयारी हो रही है। सभी लोग काम काज निपटाकर ईद के मेले में जाने की जल्दी में हैं। idgah मतलब ईद पर लगने वाला मेला, सब वहां पर जाना चाहते हैं और सभी जल्दी काम खत्म करके वहां पहुंचना चाह रहे हैं। बच्चे सबसे ज्यादा खुश हैं, उन्हें गृहस्थी की चिंताओं से कोई मतलब नहीं। उन्हें तो यह भी नहीं मालूम कि उनके अब्बा जान ईद के लिए पैसों का इंतजाम करने के लिए चौधरी कायम अली के घर दौड़े जा रहे हैं और यदि चौधरी पैसे उधार देने से मना कर दे तो वे ईद का त्योहार नहीं मना पाएंगे। तो बच्चे क्या है, बच्चों को तो भाई कुछ पता नहीं इतना ज्यादा, भाई घर गृहस्थी से क्या मतलब, घर के कामों से क्या मतलब, वो ऐसे ही खुश है, बस जल्दी से जल्दी idgah पहुंच जाना चाहते हैं। और इधर जो उनके अब्बा जान यानी जितने लोग पिताजी हैं वो सभी जा रहे हैं पैसे का इंतजाम करने के लिए चौधरी कायम अली के पास। चौधरी कायम अली उस एरिया का चौधरी है जो सभी को तीज त्योहार वगैरह में पैसे उधार में देता रहता है। तो सभी जा रहे हैं क्योंकि त्योहार मनाना चाहते हैं। तो उन्हें लगा कि अगर चौधरी ने मुंह मोड़ लिया, अगर चौधरी का मन नहीं किया और अगर उसने पैसे नहीं दिए तो वो लोग ईद का त्योहार मन नहीं मना पाएंगे और ये ईद का त्योहार मातम के त्योहार मुहर्रम में बदल जाएगा। उनका यह ईद का खुशी का अवसर मुहर्रम जैसे मातम में बदल जाएगा। बच्चों को तो बस idgah जाने की जल्दी है और बच्चे क्या है वो बस सिर्फ idgah पहुंच जाना चाहते हैं। हामिद चार पांच साल का दुबला पतला लड़का है। वह अपनी दादी अमीना के साथ रहता है। उसके माता पिता गत वर्ष गुजर चुके हैं, परंतु उसे बताया गया है कि उसके अब्बा जान रुपए कमाने गए हैं और उसकी अम्मी अल्लाह मियां के घर से उसके लिए अच्छी अच्छी चीजें लाने गई हैं, इसलिए हामिद आशावान है और प्रसन्न है। तो अब ये जो कहानी का मेन कैरेक्टर है हामिद, ये कितना बड़ा बच्चा है, ये चार पांच साल का दुबला पतला छोटा सा लड़का है। वो अपनी दादी अमीना के साथ रहता है क्योंकि उसके जो माता पिता थे वो पिछले साल गुजर गए। अब उसको ये नहीं पता कि उसके माँ बाप जो हैं वो गुजर गए। उसे ये बताया गया है कि पिताजी जो हैं पैसे कमाने के लिए दूसरी जगह गए हैं और माँ जो है वो अल्लाह मियाँ के पास गई हैं, वहां से अच्छे अच्छे तोहफे तुम्हारे लिए लाने के लिए। इसलिए हामिद के अंदर आशा है, आशावान है, मतलब उसको आशा है कि उसके माँ बाप एक दिन वापस आ जाएंगे। तो इस बात से उसको तकलीफ नहीं है कि माँ बाप नहीं है उसको, क्योंकि पता ही नहीं है कि उसके माँ बाप नहीं है, तो इसलिए उसने ये उम्मीद लगा रखी माँ बाप आएंगे और वो बहुत ही प्रसन्न भी इस बात से रहता है कि बाप अब्बा जान बहुत सारे पैसे लेके आएंगे और अम्मी जान बहुत सारे गिफ्ट्स लेके आएंगे, इसलिए वो प्रसन्न भी रहता है। अमीना स्वयं सेवइयों के इंतजाम के लिए घर पर रहकर हामिद को तीन पैसे देकर मेले में भेज देती है। हामिद के साथ उसके दोस्त मोहसिन, महमूद, नूरे और शम्मी हैं। अब क्या है, अमीना यानी कि हामिद की दादी जो है वो मेले नहीं जाती, वो हामिद को तीन पैसे दे देती हैं कि जाओ और तुम मेला घूम के आओ, क्योंकि वो घर में ईद का इंतजाम सेवइयां वगैरह बनाना चाहती थी, इसलिए वो नहीं जाती है।
अब हामिद जो है वो idgah के मेले में चला जाता है, उसके साथ उसके दोस्त हैं कौन कौन, मोहसिन, महमूद, नूरे और शम्मी भी। ये सभी कहाँ चले जाते हैं, मेले में। गांव के बच्चे मेले की ओर चले, हामिद भी साथ में था। रास्ते में बड़ी बड़ी इमारतें, फलदार वृक्ष आए। बच्चे कल्पनाशील होने के नाते तरह तरह की कल्पनाएं तथा उन चीजों पर टीका टिप्पणी करते आगे बढ़े जा रहे थे। अब गांवों से जब idgah की तरफ जा रहे थे तो रास्ते में बहुत बहुत बड़ी बड़ी इमारतें पड़ रही थी, पेड़ पड़ रहे थे, सब पड़े, तो बच्चों की सब अपनी अलग ही कल्पना होती है। उस पेड़ को बोल देंगे देखो कितना बड़ा जो है टावर खड़ा है, जो भी है पेड़ है, जो भी आकृति उन्हें दिखती है उस तरीके की टिप्पणियां बनाते हुए वो लोग चले जाते हैं। सब चले जा रहे थे बहुत मस्ती करते हुए, सब करते हुए। रास्ते में पुलिस लाइन आने पर एक ने कहा यहाँ सिपाही कवायद करते हैं। तो रास्ते में पुलिस लाइन पड़ी तो एक बच्चे ने बोला कवायद करते हैं मतलब परेड करते हैं, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट बोलते हैं ना, तो जो है दाहिने बाएं दाहिने बाएं जो है वो परेड कर रहे हैं। मोहसिन का कहना था कि यही पुलिस वाले चोरी भी करवाते हैं। अब मोहसिन बच्चा है, उसको क्या पता क्या चीजें, उसने ये भी बोल दिया कि यही पुलिस वाले चोरी करवाते हैं और फिर चोर को पकड़ भी लेते हैं। तो इस तरीके से भी मोहसिन ने बोला। हामिद सुनकर उनको आश्चर्य होता है कि इस प्रकार बालकों ने पुलिस के प्रति अलग अलग विचार प्रकट किए। हामिद सब सुन रहा था क्योंकि हर बच्चा पुलिस के लिए अपने अलग अलग विचार प्रकट कर रहा था और हामिद सब सुन रहा था और उसे बड़ा आश्चर्य हो रहा था कि पुलिस के लिए भी इन लोगों के मन में किस किस तरीके के विचार हैं। idgah में नमाज का नजारा अलग ही था। नमाज के समय लाखों सिर एक साथ सजदे में झुकते हैं तथा एक साथ उठते हैं। ऐसा प्रतीत होता है उनके मन में अपार श्रद्धा का भाव होता है। उनके भीतर भी भाईचारे की भावना उनको आपस में जोड़े रखते हैं। धर्म आपस में लोगों को जोड़ता है, तोड़ता नहीं। धर्म के नाम पर तोड़ने वाले धर्म के रहस्य को समझते नहीं। अब जब idgah में नमाज पढ़ी जाती है तो क्या होता है, वहां का नजारा एकदम देखने वाला था। लाखों सर एक साथ झुक रहे थे, एक साथ उठ रहे थे, सब सजदा कर रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे। तो अब ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर सब इतना ज्यादा उनके मन में श्रद्धा है एक ईश्वर के लिए कि वो सब आप इतना मिलके आए। तो यहाँ पर जो है ना हमारे लेखक ने बताया है कि धर्म यहाँ जोड़ने का कार्य करता है, तोड़ने का कार्य नहीं करता। ये नजारा देखकर हमें इस चीज का यकीन होता है कि धर्म हमें जोड़ रहा है, ना कि तोड़ रहा है। कोई भी धर्म मनुष्य मनुष्य के भेद बीच के मनुष्य और मनुष्य के बीच भेद नहीं कराता। भेद कराने का मतलब ये नहीं बताता कि आप इस धर्म के हो तो आप में ये है, आप उस धर्म के तो ये है। सभी धर्म एक ही कहते हैं, मानवता को मानिए, आपस में प्रेम से रहिए, परोपकारी बनिए। सभी धर्म हमें यही चीज सिखाता है। तो बस हमें धर्म के मूल को जानना है, धर्म के लिए लड़ना नहीं है।
idgah में नमाज के पश्चात हामिद के दोस्त चरसियों पर झूलते हैं, परंतु हामिद दूर खड़ा रहता है। अब क्या है, जब मेल के मेला में पहुंचे तो सभी बच्चे झूला झूल रहे थे, मगर हामिद झूला नहीं झूलता है, वो चुपचाप खड़ा देख रहा है। खिलौनों की दुकान से महमूद सिपाही, नूरे वकील और मोहसिन फिस्ती तथा सम्मी धोबिन खरीदता है। तो सभी बच्चे अलग अलग तरीके के खिलौने खरीदते हैं। हामिद खिलौनों की निंदा करता है। हामिद कहता है कि ये खिलौने जो है ये तो टूट जाते हैं, गिर जाएंगे, खराब हो जाएंगे, कुछ दिन खेलोगे तुम बोर हो जाओगे, इनसे तुम्हें कोई फायदा नहीं। तो निंदा करने के लिए वो तरह तरह के तर्क देता है कि ये खिलौने किसी काम के नहीं होते हैं, परंतु साथ ही ललचाई निगाहों से उन्हें देखता भी है। अब निंदा करा क्योंकि वो पैसे नहीं खर्च करना चाह रहा, तो वो सब निंदा कर रहा है, लेकिन साथ में ललचाई निगाहों से उन खिलौनों की तरफ वो देख भी रहा है। सभी मित्र मिठाइयां खरीदते हैं और हामिद को चिढ़ा चिढ़ा कर खाते हैं। अब खिलौने खरीदे, उसके बाद सभी दोस्तों ने मिठाइयां खरीद ली। मिठाइयां खरीद के सब खा रहे थे, सब चिढ़ा रहे थे, हामिद ने खरीदा नहीं, तो सब उसको दिखा दिखा के चिढ़ा चिढ़ा के मिठाई खा रहे थे। देखो मैं तो मैंने रसगुल्ला लिया, मैंने बर्फी ली, ये देखो कितनी टेस्टी है, ये है वो। लेकिन जो है हामिद का दिल नहीं पिघलता, वो सब कुछ देखता है, सुनता है, लेकिन वो तटस्थ रहता है, वो अपने पैसे मिठाई पर खर्च नहीं करता है। मेले के अंत में लोहे की दुकान पर चिपटा चिमटा देखकर हामिद को अपनी दादी का ख्याल आता है। मेले का अंत हो गया, अब वो निकलने लगे। तो अब क्या हुआ, अंत में देखते हैं एक लोहार की दुकान है, उस लोहार की दुकान पे एक चिमटा है। जब उसने वो चिमटा देखा तो उसे तुरंत अपनी दादी की याद आ गई कि दादी जो है दुकान, दादी जो उसकी रोटी सेकती हैं तो किस तरीके से उनके हाथ जल जाते हैं, ये बात उसके दिमाग में बैठ गई थी। तो वो क्या करता है, दुकानदार से मोलभाव करके वह चिमटा खरीद लेता है। मोलभाव करता है, जितने भी उसके पास तो तीन ही पैसे थे, तो वो मोलभाव करके वो चिमटा खरीद लेता है। हामिद के तर्कों के कारण उसके सभी दोस्त उसके चिमटे से प्रभावित हो जाते हैं। तो इस तरीके से वो जब उसने खिलौनों की निंदा करी तो फिर ये भी तर्क प्रस्तुत करता है चिमटे को लेकर। चिमटे को लेकर बोलता है कि ये कितना उपयोगी है, मेरी दादी के हाथ जल जाते हैं, काम आएगा, ये कभी पुराना नहीं होगा, ये कभी टूटेगा नहीं। दो सबसे बड़ी बात कि ये उपयोगी है, खिलौने किस तरीके से उपयोगी नहीं होते। जब वो तरह तरह के तर्क देखता है तो उसके जो दोस्त होते हैं वो भी चिमटे की तरफ प्रभावित हो जाते हैं कि चिमटा भी इतना अच्छी चीज हो सकती है, तो वो सभी प्रभावित होते हैं। घर पहुंचकर दोस्तों के खिलौने किसी ना किसी प्रकार टूट जाते हैं। जब उसके दोस्त सभी खिलौने लेकर पहुंचते हैं तो वो बताता है कि किसी ना किसी तरीके से तुम्हारे खिलौने टूट ही जाएंगे, और वाकई सही बात है, खिलौने तो कभी ना कभी टूट ही जाते हैं। हामिद के घर पहुंचते ही दादी अमीना उसे गोद में उठाकर प्यार करने लगी, पर अचानक हाथ में चिमटा देखकर चौंक गई। अब हामिद जब idgah से घर पहुंचा तो ईद का दिन था, दादी बहुत खुश थी। जैसे ही वो पहुंचा तुरंत दादी ने उसे गोद में उठाया और उसे खूब प्यार करने लगी, लेकिन जैसे ही उसके हाथ में चिमटा देखा वो चौंक गई।
पूछने पर हामिद बताता है कि उसने मेले से तीन पैसे का चिमटा खरीद लिया। जब दादी उससे पूछती है कि आखिर ये चिमटा क्यों, तो बोलता है कि आपने जो तीन पैसे हमें दिए थे idgah में घूमने के लिए, वो मैंने चिमटा खरीद लिया। दादी उसकी नासमझी पर क्रोधित होते हुए पूछती है कि पूरे मेले में उसे कोई और चीज खरीदने के लिए नहीं मिली। तो दादी बहुत क्रोधित हो जाती हैं कि पूरा मेला घूम आया, लड़का को पैसा दिया, इसने कुछ नहीं किया, ये खाली चिमटा खरीद के ले आया। तो कहते पूरा मेला तुमने घूमा, तुम्हें कुछ नहीं मिला और वहां पे से तुम चिमटा खरीद कर ले आए। हामिद अपराधी भाव से बताता है। अब उसको लगता है कि मैंने कुछ गलत कर दिया, दादी गुस्सा हो रही, तो बड़े ही डरे हुए अंदाज में वो दादी से बोलता है कि दादी की उंगलियां तवे से जल जाती थी, इसलिए उसने चिमटा खरीदा। अब उसने ये चीज बताई कि दादी माँ जब आप रोटी सेकती थी तो आपकी उंगलियां जो हैं वो तवे से चिपक के और रोटी को सेकते हुए जल जाती थी, इसलिए मैं चिमटा लेकर आया हूं। यह सुनकर बुढ़िया का क्रोध तुरंत स्नेह में बदल गया और अमीना जो इतना क्रोधित थे चिमटे को देखकर, वो तुरंत ही जो है वो स्नेह प्यार करने लगी। सारा गुस्सा कब काफुर हो गया नहीं पता चला और वो जो है उसको खूब सारा प्यार करने लगती है हामिद को। दादी अमीना हामिद के त्याग, उसका स्नेह, उसका विवेक देखकर हैरान रह गई। दादी ने यह देखा कि उसने किस तरीके से त्याग किया कि उसको पैसे मिले, उसने ना खिलौना लिया ना ही मिठाइयां खरीदी, तो वो पैसे उसने अपने ऊपर ना खर्च करके अपनी दादी के ऊपर खर्च किए। उसका स्नेह किस तरीके से दादी की एक छोटी सी बात का भी वो ध्यान रखता था, वो चीज, और उसका विवेक किस तरीके से उसने अपने आप को कंट्रोल किया होगा खिलौनों की दुकान पे, मिठाइयों की दुकान पे, झूलों के सामने, कि अपने आप को कंट्रोल करके उसने कहीं पे खर्च नहीं किए उसने पैसे। सुबह से भूखा बच्चा दूसरों को मिठाई खाते देख कैसे इनसे अपने मन को मनाया होगा। अब वो अपने मन में सोच रही है कि बच्चा सुबह से भूखा है, ये सब बच्चे मिठाई खा रहे होंगे, कैसे इस बच्चे ने अपने मन को रोका होगा। बहुत ही हैरान थी इस चीज को सोचकर दादी। मेले में भी इसे अपनी बूढ़ी दादी की याद बनी रही। यह सब सोचकर अमीना का मन गदगद हो गया। अब वो यही सोचे जा रही थी कि मेला बच्चा अपने लिए घूमने गया था और उस मेले में भी उसे अपनी दादी की ही चिंता थी। तो दादी बहुत ही खुश थी कि उनका एक पोता ये जो है, एक ही पोता है और इतना ज्यादा जो है वो केयर करता है, अपनी दादी का इतना ध्यान रखता है। सब कुछ देखकर जो है वो बहुत ही खुश थी। दादी अमीना एक बालिका के समान रोने लगी, जैसे एक बच्चा रोता है ना, उस तरीके से अमीना रोने लगी। वह दामन फैलाकर हामिद को दुआएं देती जा रही थी तथा आंसुओं की बड़ी बड़ी बूंदें गिरती जा रही थी। साथ में उन्होंने अपना आंचल फैलाकर ईश्वर से दुआएं करनी शुरू कर दी हामिद के लिए, और दुआएं करती जा रही थी और रोती जा रही थी।
परंतु हामिद इस रहस्य को समझने के लिए बहुत छोटा था कि दादी उसके त्याग का अनुभव कर भाव विभाव भाव विभोर हो रही हैं। अब वो बहुत छोटा था, उसे समझ में नहीं आ रहा था कि दादी किस लिए रो रही हैं। दादी उसने जो काम किया इतना उनकी मतलब उनका ख्याल रख रहा, इसलिए वो खुश होकर रो रही है, इस चीज का अंदाजा हामिद को नहीं लग पा रहा था। हामिद ये नहीं समझ पा रहा था कि वह तो दादी के लिए चिमटा लाया है तो फिर दादी क्यों रो रही है। तो हामिद को बस यही लग रहा था कि दादी रोए जा रही है, लेकिन मैं तो उनके लिए चिमटा लेकर आया हूं, फिर वो क्यों रो रही है। तो वो बहुत ही ज्यादा परेशान था हामिद, और दादी यहाँ बहुत खुश थी और खुशी के मारे रो रोते रोते सिर्फ हामिद के लिए दुआएं ही कर रही थी। तो प्रेमचंद ने एक बहुत ही भावुक कहानी हमारे सामने हामिद के रूप में प्रस्तुत करी कि एक बच्चा पांच छह चार पांच साल का बच्चा जो है वो इतना ज्यादा सोच सकता है किसी के लिए। तो ये कहानी पढ़ के हमें तो बहुत अच्छा लगा। इसके प्रश्न उत्तर हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। Thank you, bye bye.